om shanti. तो आज हम सुनते हैं 31 जनवरी साकार मुरली के बाबा के महावाक्य। तो आज बाबा ने मुरली में कहा, बाबा कहते मीठे बच्चे, अभी तुम्हें शांति और सुख के टावर में चलना है। कहाँ चलना है? शांति और सुख के टावर में चलना है। इसलिए अपने स्वभाव और करैक्टर को सुधारते जाओ। अपने स्वभाव और करैक्टर को सुधारते जाओ। पुराने को परिवर्तन करो, पुराने को परिवर्तन करो। तो ठीक है, क्या कहते बाबा? शांति और सुख के टावर में चलना है तो अपने सारे पुराने स्वभाव संस्कारों को सुधारो, परिवर्तन करो। और आज की मुरली का प्रश्न है, दिमाग सदा रिफ्रेश रहे, उसकी युक्ति क्या है? दिमाग सदा रिफ्रेश रहे, उसकी युक्ति क्या है? तो बाबा ने उत्तर दिया कि बाप जो सुनाते हैं उसका मंथन करो। विचार सागर मंथन करने से दिमाग सदा रिफ्रेश हो जाता है। और जो सदा रिफ्रेश रहते हैं वह दूसरों की भी सर्विस कर सकते हैं। उनकी बैटरी सदा चार्ज होती रहती है, क्योंकि विचार सागर मंथन करने से सर्वशक्तिमान बाप के साथ कनेक्शन जुटा रहता है। तो जितना सर्वशक्तिमान बाप के साथ कनेक्शन जुटेगा उतना क्या होगा, बैटरी चार्ज हो जाती है। तो जितना बैटरी चार्ज होगी उतना ही दिमाग सदा रिफ्रेश रहेगा। तो बाबा ने दिमाग कैसे रिफ्रेश रहे उसकी आज युक्ति बताई है। तो आज का गीत है, नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु। ओम शांति। ये गीत भी मनुष्यों का गाया हुआ है, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे और प्रार्थना करते हैं, ये भी जैसे एक प्रार्थना है। परमात्मा को तो जानते नहीं। अगर परमात्मा को जाने तो सब कुछ जान जाएं।
सिर्फ परमात्मा कह देते हैं, परंतु उनके जीवन का कुछ भी पता नहीं। तो नैनहीन हुए ना, माना ज्ञान का नेत्र नहीं है। तो बाबा कहते अभी तुमको ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, इसलिए तुमको त्रिनेत्री कहा जाता है। दुनिया में भल मनुष्य ये अक्षर कहते हैं त्रिनेत्री, त्रिकालदर्शी, त्रिमूर्ति, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे कहते हैं साइंस और साइलेंस का आपस में क्या संबंध है, भल प्रश्न पूछते हैं, उत्तर खुद भी नहीं जानते। कहते हैं वर्ल्ड में पीस हो, परंतु वह कब हुई थी, किसने की थी, कुछ भी नहीं जानते। सिर्फ पूछते रहते हैं। तो बाबा कहते जरूर कोई जानने वाला चाहिए तो जो बताए। तुम बच्चों को बाप ने समझाया है कि ये सब खेल बना हुआ है। तो आगे बाबा कहते कि शांति का टावर है मूल वतन, जहां हम आत्माएं रहती हैं, उसको कहेंगे टावर ऑफ साइलेंस। और फिर सतयुग में है टावर ऑफ सुख, tower of peace, tower of prosperity. तो ऐसे कोई मुख से नहीं कहेंगे कि हम आत्माओं का घर मुक्ति धाम है। तो ये सब बातें बाप ही समझाते हैं। टीचर हो तो ऐसा हो। वह है टावर ऑफ नॉलेज। बाबा कौन है? Tower of knowledge. तुमको भी शांति और सुख के टावर में ले जाते हैं। और ये फिर है टावर ऑफ दुख धाम। हर बात में इंसॉल्वेंट हैं। तो बाबा कहते पवित्रता, सुख, शांति का वर्षा इस समय तुम पाते हो। बलिहारी इस पुरुषोत्तम संगम युग की है। इसको कल्याणकारी युग कहा जाता है, क्योंकि इस समय पवित्रता, सुख, शांति का वर्षा प्राप्त हम करते हैं। क्योंकि ये तो दुनिया क्या बन चुकी है, टावर ऑफ दुख धाम। हर बात में बाबा कहते इंसॉल्वेंट बन चुके हैं। तो कलयुग के बाद फिर होता है सतयुग, तो वह है सुख का टावर।
वह है शांति का टावर और ये है, ये दुनिया क्या है? दुख का टावर। यहाँ अथाह दुख है, सब दुख आकर इकट्ठे हुए हैं। कहते हैं ना, दुख के पहाड़ गिरते हैं। जब अर्थक्वेक आदि होती है तो कितना त्राही त्राही करते हैं। तो आगे बाबा ने समझाया है कि बच्चे, बाकी टाइम थोड़ा है। बच्चों को याद की यात्रा में टाइम लगता है। बहुत हैं जो पूरा समझते ही नहीं। बिंदी समझें, क्या समझें। तो बाबा कहते अरे जैसी आत्मा है वैसे ही परमात्मा भी है। आत्मा को जानते हो ना, वह लक्की सितारा है, बिल्कुल सूक्ष्म है, इन आंखों से नहीं देख सकते। तो ये सब बातें बाप समझाते हैं। तो ऐसी बातों पर विचार सागर मंथन करने से दिमाग रिफ्रेश हो जाता है। जितना विचार सागर मंथन करेंगे उतना बाबा कहते दिमाग रिफ्रेश हो जाता है। कहाँ भी जाएंगे तो समझाएंगे कि टावर ऑफ शांति, टावर ऑफ सुख, टावर ऑफ पवित्रता है ही न्यू वर्ल्ड में। तो पुराने स्वभाव को, करैक्टर्स को सुधार कर बाप हम बच्चों को नई दुनिया का मालिक बनाते हैं। मनुष्य भल गाते हैं, वेद शास्त्र गीता आदि पढ़ते हैं, लेकिन बाबा कहते समझते कुछ भी नहीं है। सीढ़ी तो नीचे उतरते ही आते हैं। भल अपने को शास्त्रों की अथॉरिटी समझते हैं, परंतु उनको भी उतरना ही है। आत्मा पहले सबकी सतो प्रधान होती है, फिर धीरे धीरे बैटरी खलास हो जाती है। तो इस समय सबकी बैटरी खलास है। अब फिर बैटरी चार्ज होती है। तो बैटरी कैसे चार्ज होगी? बाबा कहते मन मना भव, अपने को आत्मा समझो। बाप है सर्वशक्तिमान, उनको याद करने से तुम्हारे पाप कट जाएंगे और फिर बैटरी भर जाएगी। तुम अभी फील कर रहे हो कि हमारी बैटरी भर रही है, क्योंकि जितना हम बाबा को याद करते हैं हम क्या फील करते हैं कि मुझ आत्मा की बैटरी जैसे कि भर रही है, भरपूर हो रही है। कोई की नहीं भी भरती है, सुधरने के बदले और ही बिगड़ पड़ते हैं।
बाप से प्रतिज्ञा भी करते हैं कि बाबा हम कभी विकार में नहीं जाएंगे, आपसे तो हम 21 जन्मों का वर्षा जरूर लेंगे, लेकिन बाबा कहते फिर भी गिर पड़ते हैं। तो बाप कहते हैं बच्चे काम विकार पर जीत पाने से तुम जगत जीत बनेंगे। फिर अगर विकार में गया तो अकल चट। मन इतना समझाने के बाद भी बाबा कहते विकार में अगर गए तो अकल चट। तो ये काम महाशत्रु है, एक दो को देखने से काम की आग लगती है। तो बाप कहते हैं तुम काम चिता पर बैठ सांवरे बन गए हो, अब तुमको गोरा बनाते हैं। बाबा क्या बनाने आए हमें? गोरा। तो बाप ही तुम बच्चों को समझाते हैं, पढ़ाई से ही बाबा कहते तुम्हारी बुद्धि खुलती है। झाड़ का वर्णन भी करते हैं तो बाबा कहते ये है कल्प वृक्ष, मनुष्य सृष्टि का वैरायटी झाड़, इसको उल्टा झाड़ कहा जाता है। कितने वैरायटी धर्म हैं, इतनी करोड़ों आत्माओं को अविनाशी पार्ट मिला हुआ है। दो का एक जैसा पार्ट हो ना सके। तो बाबा कहते अभी तुम बच्चों को ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, तो विचार करो कितनी ढेर आत्माएं हैं। जैसे मछलियों का एक खिलौना होता है, एग्जाम्पल दिया बाबा ने, मछलियों का जैसे खिलौना होता है, तार पर ऐसे नीचे उतरती हैं, तो ये भी ऐसे ही है। हम भी ड्रामा की रस्सी में बंधे हुए हैं, ऐसे उतरते उतरते कल्प आकर पूरा हुआ है। अब फिर से हम ऊपर जाते हैं। हम्म। तो ये समझ भी बच्चों को अब मिली है। ऊपर से आत्माएं आती हैं, नंबरवार ऐड होती जाती हैं। तो इस खेल में बाबा कहते तुम पार्टधारी हो। मुख्य क्रिएटर, डायरेक्टर, एक्टर होते हैं ना, तो मुख्य तो हैं कौन? शिव बाबा। फिर कौन से एक्टर हैं? ब्रह्मा, विष्णु और शंकर। तो भक्ति मार्ग वालों ने अनेक चित्र बनाए हैं, परंतु अर्थ का कुछ भी पता नहीं है। लाखों वर्ष कह देते हैं। तो अब बाप आकर सारी नॉलेज देते हैं। अब तुम समझते हो कि सतयुग में ये ज्ञान हमको नहीं होगा। जैसे यहाँ कारोबार चलती है, वैसे वहाँ पवित्रता, सुख शांति की राजधानी चलती है।
तो बाप भी वंडरफुल है, इतनी छोटी बिंदी है, जैसे तुम्हारी आत्मा ऐसे इनकी आत्मा भी बाप से सारा ज्ञान ले रही है कि इनकी आत्मा, ब्रह्मा बाबा की आत्मा भी शिव बाबा से सारा ज्ञान ले रही है। बाबा फिर बड़ा थोड़े ही होगा, वह भी बिंदी है। तुम्हारी आत्मा जो बिंदी है उनमें सारा ज्ञान धारण हो रहा है। ये ज्ञान कल्प के बाद फिर बाप देंगे। बाबा कहते जैसे रिकॉर्ड भरा हुआ होता है, जो रिपीट होता है ना, तो आत्मा में भी सारा पार्ट भरा हुआ है। कोई बहुत वंडरफुल बात होती है तो उनको कुदरत कहा जाता है। तो इस अनादि ड्रामा के पार्ट से एक भी छूट नहीं सकता, सबको पार्ट बजाना ही है। ये बड़ी वंडरफुल बातें हैं जो अच्छी रीति समझ कर धारण करते हैं तो खुशी का पारा चढ़ता है। माना जो जितना धारण करेगा, बाबा की सारी बातों को समझेगा, धारण करेगा, तो उतना ही खुशी का पारा चढ़ेगा। तुमको कितनी स्कॉलरशिप मिलती है, तो पुरुषार्थ अच्छी रीति करना चाहिए। आप समान बनाना है, दूसरों को भी आप समान बनाना है। तुम सब टीचर हो, टीचर तुम्हें पढ़ाकर आप समान टीचर बनाते हैं। ऐसे नहीं कि गुरु भी बनना है। बाबा कहते नहीं, तुम टीचर बनते हो, क्योंकि राजयोग सिखलाते हो, फिर तुम चले जाएंगे, ये भी तुम समझते हो। वो लोग तो जानते नहीं, ना सदगति दे सकते हैं, क्योंकि सर्व का सदगति दाता तो एक बाप है ना। लिबरेटर गाइड भी वही है। जब तुम वहां से आते हो तो बाप गाइड नहीं बनता है, बाप गाइड भी अभी बनता है संगम युग पर। जब तुम घर से आते हो तो घर को ही भूल जाते हो। अभी बाबा कहते तुम भी गाइड हो, पंडे हो, सबको रास्ता बताते हो। अशरीरी भव, तुम्हारा नाम पांडव सेना भी है। शरीरधारी तो है ना। जब अकेले हो तो सेना नहीं कहेंगे। शरीर के साथ जब माया पर जीत पाते हो तब तुमको सेना कहते हैं। उन्होंने फिर क्या दिखा दिया, लड़ाई की बातें लिख दी हैं। तो ये है बेहद की बात। वो लोग कॉन्फ्रेंस आदि करते हैं, संस्कृत आदि के कॉलेज खोलते हैं, कितना खर्चा करते हैं। खर्चा करते करते जैसे कि खाली हो पड़े हैं।
चांदी, सोना, हीरा सब खलास हो गए हैं। फिर तुम्हारे लिए सब कुछ नया निकलेगा। तो तुम बच्चों को चलते फिरते बहुत खुशी होनी चाहिए। बाप को और वर्षे को याद करना है। क्या समझाते बाबा? बाप को और वर्षे को याद करना है। तुम्हारा पाठ चलता रहता है, कभी बंद होने वाला नहीं है। बाप समझाते हैं, तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो। चौरासी का हिसाब किताब भी इनको बताते हैं जो पहले पहले आते हैं। तुम बच्चों को अथाह सुख मिलता है। Tower of health, wealth, happiness, तो कितना नशा होना चाहिए। बाप हमको बेहद का वर्षा देते हैं। बाबा कहते जितना तुम नज़दीक आते जाएंगे उतनी आफतें भी आती जाएंगी। झाड़ की वृद्धि भी होनी है। झाड़ कच्चे हैं तो झट तूफान लगने से झड़ जाते हैं। तो बाबा कहते ये तो होना ही है। तो आगे बाबा समझाते, तुम्हारा एम ऑब्जेक्ट का चित्र सामने खड़ा है, तुम और कोई चित्र नहीं रख सकते। भक्ति मार्ग में मनुष्य ढेर चित्र रखते हैं और ज्ञान मार्ग में है एक, सो भी नॉलेज बुद्धि में है। बाकी बिंदी का चित्र क्या निकालेंगे? आत्मा तो सितारा है ना, ये भी समझने की बातें हैं। आत्मा को तो इन आंखों से देख नहीं सकते। बहुत कहते हैं कि बाबा हमको साक्षात्कार हो, हम बैकुंठ देखें, परंतु बाबा क्या कहते? बाबा कहते देखने से मालिक थोड़े ही बनेंगे, मालिक तो बनेंगे पुरुषार्थ करने से। मनुष्य कहते हैं फलाना स्वर्ग पधारा, परंतु स्वर्ग है कहाँ? अभी तो स्वर्ग है नहीं, तो स्वर्ग है कहाँ? जानते थोड़े ही हैं। जो आत्माएं स्वर्ग में गई हैं वही कहती हैं। आत्मा को तो सब याद रहता है ना। अब तुमको ऊंचे ते ऊंचे बाप पढ़ा रहे हैं, जिससे तुम ऊंचे से ऊंचा पद पा रहे हो। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार नर से नारायण जरूर बनेंगे। तो आगे बाबा समझाते, ये जो शांति मांगते हैं, तुम्हारा काम है उन्हें समझाना।
कई समझते भी हैं कि ये एक्यूरेट कहते हैं। वह समय भी आएगा, लिखा हुआ है कुमारियों द्वारा भीष्म पितामह आदि को ज्ञान के बाण मारे। बाकी ऐसे नहीं अर्जुन ने बाण मारा और गंगा निकली। ऐसी ऐसी बातें सुनकर कह देते हैं यहाँ से गंगा निकल आई, गौमुख भी बनाया हुआ है। तो बाबा कहते अभी तुम बच्चे देखते हो तुम्हारा यादगार भी खड़ा है, वह जड़ दिलवाड़ा मंदिर और ये है चैतन्य, उसमें ऊपर बैकुंठ दिखाया है। नीचे तपस्या कर रहे हैं और ऊपर राजाई के चित्र हैं, इसलिए मनुष्य समझते हैं कि स्वर्ग ऊपर है। तो आगे बाबा कहते हैं बॉम्ब्स बनाने वाले खुद भी समझते हैं कि ये हमारे ही विनाश के लिए हैं। कहते हैं ऐसे करेंगे तो ज़रूर विनाश होगा। लिखा भी हुआ है कि महाभारी लड़ाई में ऐसे हुआ था, सब खत्म हुए थे। तो बाबा कहते सतयुग में है ही एक धर्म, तो ज़रूर बाकी सब खत्म हो जाएंगे। तो ये भी बच्चे जानते हैं कि भक्ति करते करते नीचे उतरते ही आते हैं ड्रामा प्लान अनुसार। वास्तव में यहाँ कोई आशीर्वाद आदि की बात नहीं है, जो ड्रामा में बना हुआ है वही होता है। कुछ ऐसी बात हो जाती है तो मनुष्य कह देते हैं जो ईश्वर की इच्छा। तुम ऐसे नहीं कहेंगे, तुम तो कहते हो ड्रामा की भावी, भावी ड्रामा की। तुम ईश्वर की भावी नहीं कहेंगे। ईश्वर का भी ड्रामा में पार्ट है। सृष्टि चक्र कैसे फिरता है ये भी बाप ही समझा सकते हैं। नॉलेजफुल भी बाप हैं। तो बाबा कहते मनुष्य समझते हैं कि वह सबके दिलों को जानते हैं, परंतु हम जो करते हैं उनका दंड तो जरूर हमको मिलेगा। बाप थोड़े ही बैठ दंड देंगे। ये ऑटोमेटिक बना बनाया ड्रामा है जो चलता रहता है। इनके आदि मध्य अंत का राज बाप ही समझाते हैं। तो बाबा कहते तुम फिर औरों को समझाते हो। तो अब बाप कहते हैं बच्चे तुम्हारी अवस्था ऐसी हो जो पिछाड़ी में कुछ भी याद ना आए। कैसी अवस्था बनानी है कि पिछाड़ी में कुछ भी याद ना आए, सिर्फ एक बाबा के सिवाय। अपने को आत्मा समझें। इसको कहा जाता है कर्मातीत अवस्था।
अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। तो धारणा के लिए मुख्य सार है, पहला पॉइंट है, स्कॉलरशिप लेने के लिए अच्छी तरह से पुरुषार्थ करो। स्कॉलरशिप लेने के लिए क्या करो? अच्छी तरह से पुरुषार्थ करो। टीचर बन औरों को राजयोग सिखाओ। गाइड बन सबको घर का रास्ता दिखाने की सेवा करो। तभी बाबा कहते स्कॉलरशिप मिलेगी। दूसरा है, सर्वशक्तिमान बाप की याद से अपनी बैटरी चार्ज करनी है। सर्वशक्तिमान बाप की याद से अपनी बैटरी चार्ज करनी है। बाप से प्रतिज्ञा करने के बाद कभी काम की चोट नहीं खानी है। ठीक है। और आज का वरदान है, सेवा भाव से संपन्न बन हर आत्मा को प्राप्ति की मेवा का अनुभव कराने वाले सच्चे सेवाधारी भव। क्या वरदान दिया बाबा ने आज कि सेवा भाव से संपन्न बन हर आत्मा को प्राप्ति की मेवा का अनुभव कराने वाले सच्चे सेवाधारी भव। तो बाबा समझाते, सच्चा सेवाधारी वह है जो हर आत्मा के प्रति सदा शुभ भावना, श्रेष्ठ कामना रखता है। देखो, सच्चे सेवाधारी का अर्थ बाबा ने बताया, जो हर आत्मा के प्रति शुभ भावना, श्रेष्ठ कामना रखता है। वह सिर्फ स्पीच नहीं करता, लेकिन सेवा भाव द्वारा सर्व के प्रति खुशी की भावना, शक्तियों के प्राप्ति की भावना और उमंग उत्साह बढ़ाने की भावना रख सहयोग की अनुभूति कराता है। सेवा द्वारा उन्हें प्राप्तियों का मेवा अनुभव करा देना यही सच्ची सेवा है।
ऐसी सेवा में तपस्या समाई हुई है। तो सेवा कैसी सेवा? कि सिर्फ स्पीच नहीं, लेकिन सबके प्रति खुशी की भावना, शक्तियों के प्राप्ति की भावना और उमंग उत्साह बढ़ाने की भावना रख करके उनको सहयोग की अनुभूति कराना, ये वास्तव में सच्ची सेवा है। तो ये सेवा वही कर सकते हैं जिनके अंदर तपस्या है, क्योंकि तपस्या है वही आत्माएं ऐसी सेवा कर सकती हैं। और आज का स्लोगन है, बाप की दुआएं लेनी है तो स्नेही, सपूत, आज्ञाकारी बच्चे बनो। क्या कहते बाबा? अगर बाप की दुआएं लेनी है। अब दुआएं लेने का तरीका बाबा ने बताया कि बाबा से दुआएं कैसे ले सकते हैं, कौन से बच्चे ले सकते हैं, जो बच्चे स्नेही हैं, सपूत हैं और आज्ञाकारी हैं, तो वे ही बाबा की दुआओं के पात्र बन सकते हैं। तो ये आज के इकतीस तारीख की बाबा की मुरली है। ओम शांति, ओम शांति।